बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे चटोरे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी चटोरी शेफ़ सायरा और आप देख रहे हैं Saira's Curious Kitchen. आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी लेके आई हूँ। जो लोग अपनी कंट्री से बाहर हैं और इसे बहुत मिस करते हैं और जो लोग अपनी कंट्री में हैं मगर बाज़ार से लाना ज़रूरी नहीं समझते, वो खुद अपने हाथ से बनाना चाहते हैं, ये रेसिपी उनके लिए है। आज मैं बहुत ही मज़ेदार सी मुंबई स्ट्रीट Mohammed Ali road का malpua rabdi के साथ बनाने जा रही हूँ। तो दिल खुश हो गया ना नाम सुन के आपका। तो चलें देख लेते हैं इसे किस तरह बनाते हैं। चलें इसकी मज़ेदार सी rabdi बना लेते हैं। हमें homemade rabdi के लिए चाहिए 250 एम एल यानी एक कप आधा लीटर दूध। अब इसमें जाएगी दो टेबल स्पून क्रीम। आप इसकी जगह पे मलाई भी घर की यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जाएगा चार टेबल स्पून कंडेंस milk. चार से पाँच टेबल स्पून आप शुगर भी यूज़ कर सकते हैं और चार से पाँच टेबल स्पून आप कंडेंस milk भी यूज़ कर सकते हैं। आप जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से डालिएगा। कुछ लोग बहुत मीठा पसंद करते हैं और कुछ लोग हल्का मीठा पसंद करते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कंडेंस milk से rabdi का कलर बहुत अच्छा आ जाता है। अब मैं इसमें डालूंगी दो टेबल स्पून ब्रेड क्रम। ये थिकनेस भी देगा और दानेदार भी हमारी rabdi को बनाएगा। साथ ही साथ ये देखिए एक टेबल स्पून बादाम, एक टेबल स्पून काजू और एक टेबल स्पून पिस्ता। इसको मैंने मोटा ग्राइंड कर लिया है, थोड़ा थोड़ा दरदरा है ये और बाकी पाउडर है। हाफ टी स्पून इसमें जाएगा इलायची का पाउडर। इसे थिक होने तक पका लेंगे। ये देखिए थिक हो गई है। आप इसी तरह की रखिए क्योंकि ये अभी और थिक होगी जब ठंडी होगी तो, तो हमें बहुत ज़्यादा थिक नहीं करना है। गैस बंद कर देंगे और इसे हल्का ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए एक पैन में हम एक कप दूध लेंगे। अब इसी कप से हम एक कप शुगर डालेंगे, हाफ टी स्पून इलायची का पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून इसमें फूड कलर डालेंगे, येलो फूड कलर, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हम इसे पकाएंगे शुगर के डिज़ोल्व होने तक और साथ ही साथ एक बॉयल आने तक। शुगर अच्छे से डिज़ोल्व हो गई है और एक बॉयल आ गया है। बस अब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है हमें। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे और ठंडा होने के लिए रखेंगे।
अब ये देखिए दूध एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है, ये बिल्कुल भी गर्म नहीं होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून से भी कम सोडा, यानी दो चुटकी समझ लीजिए। इसको मिक्स करेंगे। अब ये दो egg लेंगे और इसको अच्छे से बीट करेंगे। egg को हमेशा अलग-अलग आप निकाल के तोड़िएगा ताकि ख़राब हो तो आप इसको हटा सकें, वरना आपका पूरा सामान ख़राब हो जाएगा। ये अच्छे से बीट हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम एक कप maida लिया है 250 ग्राम, इसको थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। किसी तरह का कोई लम्स नहीं होना चाहिए, इसलिए हमें ये थोड़ा-थोड़ा डालना है। थोड़ा-थोड़ा डालते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। अब ये देखिए मैं इसमें दो टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। आप घर की मलाई भी डाल सकते हैं, मगर उसमें कोई लम्स नहीं होना चाहिए। और ये थिक क्रीम है, इससे बैटर पतला भी नहीं होगा। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इससे रिचनेस बहुत अच्छी आ जाएगी। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर, इससे इसका फ्रेगरेंस बहुत ही अच्छा हो जाएगा। ये देखिए हमें इस तरह का बैटर चाहिए, गाढ़ा गाढ़ा सा, ताकि हम अच्छे से फ्राई पैन में अपने पोर कर सकें। ये हमारा बैटर रेडी है। ये देखिए हमने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। बहुत ही हल्की आंच पे तेल गर्म होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए इस तरह से चेक कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप प्लीज़ गैस बंद कर दीजिएगा, वरना एक मिनट में ये जल जाएगा। अब जितना बड़ा आपको malpua बनाना है, आप छोटा भी बना सकते हैं ताकि आप अच्छे से टेक केयर कर सकें। ये इस तरह से हम डालेंगे। ये देखिए वो खुद ब खुद फैलता है। ये शेप देने के लिए यहाँ पे भी डाल देंगे। अब इसे एकदम धीमी आंच पे स्लोली स्लोली पकने देंगे। जहाँ से फूल रहा है वहाँ से हवा निकाल देंगे इसको दबा दबा के। एकदम आपको एकदम मोहम्मद अली रोड वाले fluffy fluffy ये बन के मिलेंगे। इस तरह से आप मेजरमेंट का बिल्कुल भी ध्यान रखिएगा, ज़रा भी आपको उसमें कम ज़्यादा नहीं करना है। टिप्स एंड ट्रिक का बराबर ख्याल रखा करें। छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स होती है जो आपको खाने का जायका उभार देती है और आपकी रेसिपी परफेक्ट बनती है। अब ये देखिए इधर किनारे से ये ब्राउन हो रहे हैं, गोल्डन, उठा के देख लेंगे।
स्लोली से इसको हम पलट देंगे। ये देखिए, जब एक तरफ से पक गया है ना ये, तो ये खुद ब खुद आराम से इजीली ये आपका malpua पलट जाएगा। ये जो ब्राउन कलर होता है ये इसकी खासियत होती है, इससे ज़रा अच्छा सा क्रिस्पी क्रिस्पी लगता है। मैंने बड़े साइज़ का बनाया है, आप छोटे साइज़ का बनाएंगे तो आप हैंडल कर सकेंगे। जहाँ आपको लगे कि तेज़ आंच हो गई है, जल सकता है, तो आप फ़ौरन गैस बंद कर दें और उसे ऐसे ही तेल में पकने दें। इस तरह से आहिस्ते से आप उठाएं। ये देखिए मैंने उल्टा चम्मच लिया है तो ये आसानी से उठेगा और सारा तेल इस तरह से आप दबा दबा के गिरा दें। देखिए बहुत ही कम तेल इसमें से निकल रहा है। अब हम इसे टिश्यू पेपर पे निकाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए मैंने जिस तरह से बताया आप उस तरह से फ्राई करेंगे तो ये देखिए बिल्कुल भी ऑयली नहीं है।
ये देखिए हमारी ज़बरदस्ती जो हमने rabdi तैयार की है ये इस पे डाल देंगे। मैंने इसलिए कहा था कि rabdi को ज़्यादा थिक मत कीजिएगा, क्योंकि जब इसके अंदर एब्जॉर्ब करती है ना तो बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आता है। इतना fluffy fluffy सा हमारा malpua rabdi के साथ तैयार है। Rabdi भी देखिए कितनी दानेदार और कितनी मज़ेदार सी बनी है। थोड़ा सा ये केवड़े वाला पानी है, इसमें ज़ाफ़रान मैंने डाला था, बहुत ही अच्छी खुशबू देगा। इसके बाद थोड़ा सा बादाम छिड़क देंगे, थोड़ा काजू छिड़क देंगे, थोड़ा सा पिस्ता छिड़क देंगे।
ये हमारे यहाँ Ramadan की शान है, इसे सहरी और इफ्तारी में ज़रूर खाया जाता है। तो आप इसे मेरे स्टाइल से ज़रूर बनाइएगा, मज़ा ही आ जाएगा आपको। जिन जिन चटोरे दोस्तों ने मुझे सब्सक्राइब किया, प्यार दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन जिन प्यारे चटोरे ने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसे शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताया करें कि मेरी मज़ेदार मज़ेदार सी रेसिपी आपको कैसी लगती है। हाँ, बेल नोटिफिकेशन ऑल पे दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। चलती हूँ, फिर मिलूँगी एक नई मज़ेदार सी चटपटी सी या स्वीट सी रेसिपी के साथ। जब तक के लिए मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।